कर्नाटक के शिमोगा में बजरंग दल कार्यकर्ता की हत्या के बाद माहौल गर्मा गया है। इस पर राजनीतिक बयानबाजी भी जमकर हो रही है। कांग्रेस और बीजेपी के नेता एक दूसरे पर जमकर निशाना साध रहे हैं। कर्नाटक के मंत्री ईश्वरप्पा और कांग्रेस नेता डीके शिवकुमार एक दूसरे पर निजी हमले तक कर रहे हैं। कर्नाटक के सीएम बसवराज बोम्मई के साथ साथ पूर्व सीएम कुमारस्वामी का इस पर भी बयान आया है। दूसरी तरफ 26 वर्षीय बजरंग दल कार्यकर्ता हर्षा के शव को अब पुलिस की सुरक्षा में पोस्टमार्टम के बाद उसके घर पहुंचाया गया है। बजरंग दल समेत अन्य हिंदू संगठनों के लिए लोग बड़ी संख्या में यहां मौजूद रहे। कर्नाटक के पूर्व सीएम एच डी कुमारस्वामी ने कहा कि पिछले हफ्ते जब हिजाब विवाद शुरू हुआ था, तब उन्होंने पहले ही कहा था कि कुछ ऐसा हो सकता है। अब एक लड़के की मौत हो गई है। कांग्रेस और बीजेपी अब खुश हो सकते हैं क्योंकि उन्होंने राज्य की शांति को भंग कर दिया है। कुमारस्वामी ने आगे कहा कि ऐसा चुनाव की वजह से आगे दोबारा हो सकता है। मैंने कभी सोचा नहीं था कि कर्नाटक में ऐसा होगा। ऐसा नॉर्थ इंडिया में होता है। ऐसे माहौल की वजह से स्कूल और कॉलेज बंद हैं। जो जो कर्नाटक के तटीय इलाकों में शुरू हुआ था, वह पूरे राज्य में हो रहा है। कर्नाटक के सीएम बसवराज बोम्मई ने इस मसले पर ट्वीट किया है। उन्होंने लिखा कि शिमोगा में हिंदू कार्यकर्ता हर्षा के मर्डर का मुझे दुख है, जांच जारी है और दोषी लोगों को जल्द पकड़ लिया जाएगा। पुलिस को इलाके में कानून व्यवस्था बनाए रखने के निर्देश दिए गए हैं। कृपया लोग शांति बनाए रखें। वहीं बजरंग दल कार्यकर्ता हर्षा की हत्या के बाद कर्नाटक सरकार में मंत्री ईश्वरप्पा ने कांग्रेस नेता डीके शिवकुमार पर निशाना साधा। उन्होंने आरोप लगाया कि तिरंगा हटाकर भगवा फहराया गया, ऐसी बातें करके शिवकुमार ने धर्म विशेष को भड़काया था। वहीं बदले में डीके शिवकुमार ने ईश्वरप्पा को पागल तक कह दिया। डीके शिवकुमार बोले कि ईश्वरप्पा पागल आदमी है, वह बकवास बातें बोलते हैं। उनके खिलाफ देशद्रोह का मामला दर्ज किया जाना चाहिए और बीजेपी को उन्हें बर्खास्त कर देना चाहिए। उन्हें देश में कोई माफ नहीं कर सकता। बजरंग दल कार्यकर्ता की मौत के बाद बीजेपी नेताओं के भी अलग अलग बयान आ रहे हैं। कोई इसे हिजाब विवाद से जोड़ रहा है तो कोई इसमें आपस में कनेक्शन से इनकार कर रहा है। बीजेपी विधायक और सीएम के सचिव रेणुकाचार्य ने शिमोगा के मामले को हिजाब से जोड़ा। वह बोले कि यह हिजाब विवाद की वजह से हुआ। ऐसा अक्सर तभी होता है जब हिंदू समर्थित बातें की जाती हैं। लोग डरे हुए हैं, मैं इस घटना की निंदा करती हूँ। वहीं बीजेपी नेता बी एस येदियुरप्पा ने भी इस पर बात की। वे बोले कि जांच जारी है, सीएम बसवराज बोम्मई और राज्य के गृह मंत्री इसे देख रहे हैं। येदियुरप्पा ने पार्टी विधायक की बात से असहमति जताते हुए कहा कि उन्हें नहीं लगता कि यह हिजाब की वजह से हुआ है। शिमोगा में फिलहाल 23 फरवरी तक के लिए धारा 144 लागू कर दी गई है। इसके साथ साथ वहां स्कूल और कॉलेजों को आज और कल यानी 22 फरवरी तक के लिए बंद कर दिया गया है। शिमोगा में हत्या के विरोध में आगजनी और पत्थरबाजी भी हुई है। फिलहाल हालात कंट्रोल में बताए जा रहे हैं। ब्यूरो रिपोर्ट, SACH KAHOON.